हेलो दोस्तों, I am नवीन और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter area related to circle का एग्जाम। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सामने हमें एक फिगर दी हुई है, जैसे कि मैंने यहाँ फिगर ड्रॉ कर रखी है और इसमें बताया है कि एक सेक्टर है OAP circle का। तो यहाँ पर देखिए OAP ये सेक्टर है circle का विद centre O और इस circle का centre O है, कंटेनिंग एंगल थीटा और इसमें एंगल थीटा दिया हुआ है। AB is perpendicular to radius OA, तो यहाँ पर AB perpendicular है OA radius पर। अगर यहाँ पर पता भी नहीं होता हमें कि AB perpendicular है OA पर तो भी अंडरस्टूड था, क्योंकि टेंजेंट है यहाँ, टेंजेंट radius के साथ 90 डिग्री बनाती है। आगे है and meet OP produce at B, वो आगे OP से मीट कर रही है और जो B तक प्रोड्यूस्ड है। और हमें यहाँ प्रूव करना है कि जो पैरामीटर है शेडेड रीजन का वो ये है। अगर हम शेडेड रीजन को देखें तो इसका पैरामीटर हम कैसे निकालेंगे, अगर हम प्लस कर दें AB की लेंथ को और PB की लेंथ को और साथ में PA arc जो है इसकी लेंथ को, अगर ये तीनों लेंथ को हम प्लस करेंगे तो पैरामीटर आएगा हमारा शेडेड रीजन का। तो हमें यहाँ ये प्रूव करना है कि इस शेडेड रीजन का पैरामीटर जो है वो इसके इक्वल है। तो सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं कि पैरामीटर ऑफ शेडेड रीजन होगा, यहाँ पर हम लिखेंगे कि AB की length plus PB plus AP, और यहाँ AP जो है वो आर्क है, तो ब्रैकेट में मैं यहाँ आर्क लिख देता हूँ। तो सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पर ट्रायंगल OAB में। एंगल OAB एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि इन ट्रायंगल OAB, अब देखिए यहाँ पर हम लिख सकते हैं टेन थीटा। अब देखिए मैंने टेन थीटा क्यों लिखा, तो हम ना यहाँ पर जो गिवन है ना उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। हमें यहाँ पर टेन थीटा गिवन है, सेक थीटा गिवन है और साथ में pi theta upon one eighty minus one given है। तो हम यहाँ पर टेन थीटा के अकॉर्डिंग चलें तो टेन थीटा किसके इक्वल होता है, जैसे कि हम जानते हैं कि टेन थीटा इक्वल होता है पी अपॉन बी के, यानी कि perpendicular अपॉन बेस। अगर हम इस राइट एंगल ट्रायंगल में चेक करें तो थीटा के सामने perpendicular मिलता है हमें और यहाँ पर बेस है OA और हाइपोटेनस है OB। तो perpendicular के लिए हम क्या लिखेंगे यहाँ AB, तो AB यहाँ perpendicular है थीटा के बिल्कुल सामने, और बेस अगर हम देखें तो ये है OA, तो यहाँ OA लिख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर AB की लेंथ तो मुझे पता ही नहीं है, तो मैं AB को AB ही रहने देता हूँ, और OA, OA को अगर हम देखें तो ये radius के इक्वल है, ठीक है, R है यहाँ पर ये, तो यहाँ पर R लिख लेते हैं इसकी जगह पर। और अगर हम यहाँ AB की लेंथ निकालना चाहें तो हम क्या करेंगे, हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो टेन थीटा के नीचे कुछ नहीं तो वन, तो AB को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लिखेंगे AB, AB बन जाए AB, और R को टेन थीटा से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आ जाएगा आर टेन थीटा। तो इस तरह से AB की लेंथ जो है वो आ गई है आर टेन थीटा के इक्वल। इसका हम यूज करेंगे बाद में। उसके बाद आगे देखिए, आगे है सेक थीटा, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ कि सेक थीटा इक्वल होगा हाइपोटेनस अपॉन बेस के। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हाइपोटेनस हमारी यहाँ पर है OB, तो यहाँ पर हम OB लिख लेते हैं, और बेस है हमारा OA, तो यहाँ पर OA लिख लेंगे इक्वल टू। अब देखिए OB का तो OB ही रहेगा ऐसे ही, और ओ ए जो है वो आर के इक्वल है, तो इसलिए मैं आर लिख लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं ओ बी की लेंथ निकाल लेता हूँ, तो देखिए सेक थीटा के नीचे कुछ नहीं तो हम वन मानेंगे, ओ बी वन जा ओ बी, तो मैं लिख सकता हूँ कि ओ बी इक्वल होगा सेक थीटा आर के, तो मैं आर सेक थीटा लिख लेता हूँ इसको, इसका भी मैं यूज़ करूँगा। अब देखिए डायग्राम में देखिए कि अगर मुझे यहाँ पर पी बी निकालनी हो, ठीक है, तो पी बी निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, ओ बी में से ओ पी माइनस कर दूंगा, ठीक है, तो पी बी आ जाएगा। तो मैं यहाँ पर इस तरह से इसको लिख सकता हूँ कि O P plus P B दोनों मिलाकर जो है इक्वल होगा ओ बी के। अब देखिए ओ पी जो है वो आर है, तो मैं यहाँ आर लिख लेता हूँ, प्लस पी बी मुझे मालूम ही नहीं है, और ओ बी अभी भी मैंने निकाली है, ये है आर सेक थीटा। तो पी बी निकालने के लिए हम इस आर को इधर शिफ्ट कर लेंगे, ये माइनस में हो जाएगा, तो R sec theta minus R. तो इस तरह से पी बी की लेंथ भी मेरे पास ये आ चुकी है। देखिए हमें शेडेड रीजन का पैरामीटर निकालना है, तो पैरामीटर निकालने के लिए हमें A B plus P B plus A P जो आर्क है उसकी लेंथ को प्लस करना होगा। तो हम यहाँ पर दोबारा से इसको लिख लेते हैं कि पैरामीटर ऑफ शेडेड पोर्शन ये है A B plus P B plus A P जो कि आर्क है। तो अब देखिए यहाँ से मैं इसको ऐड करना शुरू कर देता हूँ। तो ए बी, तो देखिए ए बी मैं ले लेता हूँ, ए बी मुझे मालूम है, ये निकाली थी मैंने आर टेन थीटा के इक्वल, तो मैं इसको ले लेता हूँ कि आर टेन थीटा फिर plus P B, P B देखिए यहाँ से लेंगे हम, ये है R sec theta minus R plus. अब ए पी देखें, आर्क का जो लेंथ होता है उसका फॉर्मूला होता है थीटा अपॉन में थ्री सिक्सटी इंटू में टू पाई आर, ये फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो टू से ये थ्री सिक्सटी कट जाता है वन एट्टी पे। आगे अगर हम देखें इसको लिखेंगे तो इस तरह से R tan theta as it is लिखेंगे, R sec theta minus R. अब यहाँ पर अगर हम इसको लिखें तो हम लिखेंगे यहाँ पर plus theta pi R upon में वन एट्टी। अब देखिए इसमें से हम आर को कॉमन लेंगे, तो पहले मैं इसमें से आर अलग कर लेता हूँ कि आर टेन थीटा प्लस इसमें से आर अगर कॉमन आ जाएगा तो मेरे पास यहाँ बचेगा sec theta minus one plus theta pi, और यहाँ पर मल्टीप्लाई में आर, यहाँ पर मल्टीप्लाई में आर इधर कर लेते हैं, यहाँ मल्टीप्लाई are. तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ से आर, यहाँ से आर और यहाँ से आर हमें कॉमन मिल जाएगी। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि आर, अब यहाँ पर बच जाता है टेन थीटा प्लस यहाँ पर बचता है सेक थीटा माइनस वन और यहाँ पर बचता है प्लस थीटा पाई अपॉन में वन एट्टी। तो देखिए ये जो माइनस वन है इसको मैं लास्ट में शिफ्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मुझे सम में इसी तरह से निकालना था इसको प्रूव करने के लिए। तो यहाँ r tan theta plus सेक थीटा फिर प्लस थीटा पाई अपॉन में वन एट्टी -1। तो यही हमें सम में प्रूव करना था। देखिए मैं आपको शो करता हूँ कि क्या था ये प्रूव करने के लिए, R tan theta plus sec theta plus pi theta upon one eighty -1। तो यही मैंने यहाँ प्रूव कर दिया है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स class 10th के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।